दोस्तों, अगर आप भी टीम इंडिया को एक बेहतरीन टीम मानते हैं तो हमारे इस वीडियो को जरूर लाइक कीजिएगा। और दूसरा टी मुकाबला काफ़ी रोमांचक होते वेस्ट इंडीज ने आखिरी गेंद तक अपने नाम कर लिया है। ऐसे में टीम इंडिया भी यह बड़ा मुकाबला जीत सकती। तो बताएंगे इस रोमांचक मुकाबले का पूरा हाईलाइट वीडियो। तो आप वीडियो को पूरा देखते रहिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल बटन जरूर दबा लीजिए। दोस्तों, टीम इंडिया को जहां पहले बल्लेबाजी करने का मौका मिला तो सूर्य कुमार यादव और रोहित शर्मा बल्लेबाजी करने आए, जहां रोहित शर्मा पहली गेंद पर आउट होकर पवेलियन लौट गए। उसके बाद में सूर्य कुमार यादव ने एक छक्के की मदद से मैच छह गेंदों पर 11 रन करके आउट हो गए और टीम इंडिया को दो बड़े झटके लग चुके थे। उसके बाद में श्रेयस अय्यर भी 10 रन करके पवेलियन में लौट गए। उसके बाद बल्लेबाजी करने आए ऋषभ पंत और हार्दिक पांड्या के बीच एक काफी शानदार पार्टनरशिप देखी गई, जहां इन दोनों ने 40 से ज्यादा रन की पार्टनरशिप जोड़कर टीम इंडिया का स्कोर आगे की ओर बढ़ाया। जहां हार्दिक पांड्या ने इकतीस गेंदों पर इकतीस रन, दो चौके और दो छक्के की मदद से ठोके, तो ऋषभ पंत ने दो छक्कों की मदद से बारह गेंदों पर चौबीस रन ठोके। उसके बाद में रविंद्र जडेजा ने काफी शानदार बल्लेबाजी करते हुए सत्ताईस रन का योगदान दिया। उसके बाद में टीम इंडिया के कोई भी बल्लेबाज लंबी पारी नहीं खेल सका और टीम इंडिया पूरी तरह से एक सौ अड़तीस रन पर ऑल आउट हो गई। वेस्ट इंडीज की ओर से ओबेड मैकॉय ने छह विकेट उखाड़कर पूरी तरह से टीम इंडिया की कमर तोड़ दी। जवाब में जब वेस्ट इंडीज टीम बल्लेबाजी करने उतरी तो ओडेन स्मिथ के साथ ब्रेंडन किंग आए थे। जब ब्रेंडन किंग ने काफी शानदार बल्लेबाजी करते हुए बावन गेंदों पर अड़सठ रन ठोक दिए, लेकिन उसके बाद में अर्शदीप सिंह और आवेश खान की काफी शानदार गेंदबाजी देखी गई और बीच में रविंद्र जडेजा गेंदबाजी के चलते मुकाबला रोमांचक स्थिति में पहुंचा। लेकिन बीच में निकोलस पूरन और ओडेन स्मिथ ने एक एक छक्के लगा दिए थे और वेस्ट इंडीज को आखिरी पांच ओवर में चालीस रन चाहिए थे, लेकिन आखिरी ओवर में वेस्ट इंडीज ने बड़ा मुकाबला जीतकर सीरीज एक से बराबरी कर ली है और टीम इंडिया को अब अगले मुकाबले जीतकर सीरीज पर कब्जा करना होगा।